घटाने की क्रिया में हमें उधार क्यों लेना पड़ता है, इस वीडियो में ये समझने की कोशिश करते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है। हम घटाने का एक सवाल लेते हैं। एक हज़ार पाँच घटा छः सौ सोलह। मैं इसी सवाल को थोड़ा अलग ढंग से भी लिखूँगा। एक हज़ार पाँच को मैं फैलाकर यानी इसके अंकों को उनके स्थानीय मान के स्थानों पर अलग-अलग लिखूँगा। इस तरह ये बराबर है एक हज़ार जमा शून्य सैकड़ा जमा शून्य दहाई जमा पाँच। तो एक हज़ार पाँच है हज़ार जमा शून्य जमा शून्य जमा पाँच, ठीक? और फिर घटा छः सौ सोलह, ये हुआ घटा छः सौ घटा दस घटा छः, ठीक है? असल में ये 600 जमा दस जमा छः है, लेकिन मैं यहाँ घटा का चिन्ह लगाता हूँ क्योंकि हम सबको घटा रहे हैं। तो सवाल हल करते हैं। हम जानते हैं कि आपको उधार लेना आता है। ये पाँच इस छः से छोटा है, इसलिए किसी भी तरह इस पाँच को बड़ा करना है ताकि इसमें से छः को घटा सकें। उधार लेने के परंपरागत तरीके में कहीं से एक उधार लेकर इसे पंद्रह बनाना है। लेकिन वास्तव में मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये एक या यूँ कहिए ये दस कहाँ से आता है, क्योंकि इस पाँच को पंद्रह बनाने के लिए हमें दस जोड़ना होता है। यदि हम ऊपर की संख्या देखें तो एकमात्र स्थान ये हज़ार है जहाँ से दस ले सकते हैं, ठीक है? मगर क्योंकि ये हज़ार के स्थान पर है तो यहाँ से दस लेने पर सवाल मुश्किल बन जाएगा। हम यहाँ से फिलहाल पूरे हज़ार ले लेते हैं, ठीक है? अब मेरे पास हज़ार हैं जो मैंने हज़ार के स्थान से लिए हैं। अब मैं इस हज़ार को सैकड़ा, दहाई और इकाई की तीन टोकरियों में बांट सकता हूँ। हमें यहाँ दस चाहिए तो हम यहाँ दस रखते हैं। अब दस जमा पाँच बराबर है पंद्रह, ठीक? हमें पंद्रह मिल गए। यदि हमारे पास दस हैं जो हमने हज़ार से लिए हैं तो यहाँ नौ सौ नब्बे बच गए। तो हम नौ सौ को यहाँ और नब्बे को यहाँ रख सकते हैं, ठीक? ध्यान दें, हमने हज़ार को इस तरह बांट दिया है, नौ सौ जमा नब्बे जमा दस, और हमने ये दस इस पाँच में जोड़ दिए। अब हम इस घटा के सवाल को सरल सवाल की तरह कर सकते हैं। पंद्रह घटा छः है नौ, नब्बे घटा दस है अस्सी, नौ सौ घटा छः सौ है तीन सौ। इस तरह तीन सौ जमा अस्सी जमा नौ हुए तीन सौ नवासी। आइए देखें हम इसे परंपरागत ढंग से कैसे करते। अब मुझे इस पाँच को पंद्रह में बदलने की जरूरत है, ठीक?
तो मुझे कहीं से एक उधार लेना होगा। असल में हमें दस उधार लेने होंगे, तभी तो ये पंद्रह होंगे। तो मैंने कहा मुझे उधार लेना है एक, तो क्या मैं शून्य से एक उधार ले सकता हूँ? नहीं। क्या मैं इस शून्य से एक उधार ले सकता हूँ? नहीं। मैं इसे यहाँ से ले सकता हूँ, लेकिन मैं ये उधार सौ से ले रहा हूँ, ठीक? इसलिए सौ घटा एक है निन्यानवे। मैंने इसी तरह हल किया। अब हम कहेंगे पंद्रह घटा छः है नौ, नौ घटा एक है आठ और नौ घटा छः है तीन। इस तरीके से मैंने बहुत जल्दी हल किया और मेरे ख्याल से आप इसे आसान कहेंगे। आपने इस पाँच को लिया, इसके आगे एक रखा, आपने ये एक इस सौ से उधार लिया, ठीक? लेकिन असल में मैंने यहाँ से हज़ार लिए। इस हज़ार को मैंने सैकड़ा, दहाई और इकाई के स्थानों पर बांट दिया। आइए एक और उदाहरण लें। मेरा ख्याल है कि ये ज़्यादा स्पष्ट समझ देगा कि उधार लेना कैसे काम करता है। असल में मैंने ऐसे सवाल से शुरुआत की जो बहुत लोगों को चकराता है। आसान सा सवाल करते हैं। मान लो हमारे पास 732 घटा हाँ, घटा घटा तेईस, सात सौ बत्तीस घटा तेईस, जो बहुत आसान है। अच्छा तो हमने जो अभी सीखा है वैसे ही लिखते हैं 700 जमा तीस जमा दो घटा बीस घटा तीन। ये दो इस तीन से छोटा है इसलिए घटा नहीं सकते। अब हमें कहीं से दस चाहिए। हमने यहाँ से दस लिए और यहाँ बीस बचे और इस दस को दो से जोड़ने पर बारह मिल गए। ध्यान दे 700 जमा 20 जमा 12 भी 732 हैं। तो हमने ऊपर की संख्या को बदला नहीं है, केवल इसके मान को अलग-अलग स्थानों पर बांट दिया है। अब हम घटाने के लिए तैयार हैं। 12 घटा तीन है नौ, बीस घटा बीस है शून्य और फिर 700 को नीचे ले आए, हमें मिलेगा 700 जमा शून्य जमा नौ जो 709 के बराबर है। तो आपने देखा उधार लेना कैसे काम करता है। हम कहते हैं हमने तीन से एक उधार लिया, यहाँ दो बचा, ये बारह हो गया और फिर हम घटाते हैं नौ शून्य सात। आइए एक और सवाल करते हैं। मेरे ख्याल से आपको घटा के सवाल को हर बार इस तरह नहीं करना है। हालाँकि यदि कभी चकरा जाएँ तो इस तरीके से कर सकते हैं और आपसे गलती नहीं होगी और जो भी आप कर रहे हैं उसे समझ भी पाएँगे। लेकिन जब आप परीक्षा दे रहे हैं और बहुत जल्दी करना है तो आपको परंपरागत ढंग से करना चाहिए। लेकिन इसके लिए बहुत अभ्यास की जरूरत होगी कि आपसे कभी गलती न होने पाए। यही समस्या है, लोग नियमों को याद करते हैं और फिर नियम और करने का तरीका भूल जाते हैं। यदि आप जो कर रहे हैं उसे सीखते हैं तो आप कभी नहीं भूलेंगे क्योंकि इसे आप समझते हैं। आइए एक और सवाल करें। मान लो यदि 512 घटा 38 हल करें।
उसी तरह करेंगे जैसे अभी सीखा है। वही तरीका 500 जमा 10 जमा 2 घटा 30 घटा 8। अब 2 तो 8 से छोटा है, मुझे कहीं से 10 लेने की ज़रूरत है। एक रास्ता है कि हम यहाँ से 10 लेते हैं। इस तरह यहाँ शून्य बचेगा और फिर ये 12 हो जाएगा। ध्यान दे 500 जमा शून्य जमा 12 भी 512 ही है, तो हम घटा सकते हैं। 12 घटा 8 है 4, लेकिन शून्य यहाँ 30 से छोटा है, हम घटा नहीं सकते। हम 500 से उधार ले सकते हैं। हमें 100 लेने की ज़रूरत है, इसलिए हम इसे 100 में बदलते हैं। फिर 500 से 100 उधार लेते हैं, ये 400 हो जाता है, ठीक। मैंने 500 को 400 जमा 100 के रूप में लिखा है। अब घटा सकते हैं। 100 घटा 30 है 70, 400 को नीचे लाते हैं और ये भी 474 है। आप स्कूल में जो तरीका सीखते हैं, आप कहते हैं दो तो आठ से कम है, एक उधार लेते हैं, ये बारह हो जाता है, यहाँ शून्य रह जाता है, शून्य भी तीन से कम है, इसलिए पाँच से एक उधार लेते हैं, यहाँ चार बचा और ये दस हो गया। इस तरह बारह घटा आठ है चार, दस घटा तीन है सात और चार को नीचे लाते हैं। उम्मीद है जो मैंने किया उससे आप समझ गए कि उधार लेना कैसे काम करता है। यदि आपने ये सीखा है तो आप महसूस करेंगे कि आप जो करते हैं वह जादू नहीं है। उम्मीद है आप इसे नहीं भूलेंगे। आप हमेशा सोच सकेंगे कि उधार लेने के दौरान संख्याओं के साथ असल में क्या होता है। उम्मीद है आपको उपयोगी लगा। फिर मिलते हैं।